ऐसे कौन से काम हैं जो कि आपको पीरियड के करीब 10 दिन पहले से बंद कर देना चाहिए? पीरियड के 10 दिन पहले ऐसी कौन सी चीज़ें होती हैं जिसके बारे में आप लोगों को अंदाज़ा नहीं होता है, वो आपकी pregnancy का सबसे महत्वपूर्ण टाइम होता है। जब भी अगर आपकी pregnancy लगने वाली होती है तो दो इंपॉर्टेंट चीज़ फैक्टर्स ज़रूर सामने नज़र आता है। पहला तो जो महिला के शरीर से अंडा जो है उसकी क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए, दूसरा जो male के सेल्स होते हैं उनकी गुणवत्ता अच्छी होनी चाहिए और सही टाइम पे उनका मिलन होना चाहिए। लेकिन इसके अलावा भी एक जो थर्ड इंपॉर्टेंट पॉइंट होती है वो होती है आपके पीरियड डेट के 10 दिन पहले से एक काम होता है, जिसका मतलब होता है कि आपके गर्भाशय में जब वो नन्हा सा जो फर्टिलाइज्ड एग है जो जाइगोट के रूप में आया है, वो जब आपके गर्भाशय की दीवार पे जब तक नहीं चिपकता है तब तक आपकी pregnancy को कंसीव हुआ नहीं मान सकते हैं। अगर उनका मिलन भी हो गया है लेकिन वो दीवार पे अगर नहीं चिपकेगा, वहाँ से उसकी pregnancy की शुरुआत नहीं हो सकती है, लेकिन उसका दीवार पे सही टाइम पे चिपकना ज़रूरी होता है। तो आपके पीरियड के 10 दिन पहले से लेके या फिर एक हफ्ते पहले तक भी ये सारे काम होते हैं। इस काम को हम लोग कहते हैं Implantation का काम होना। Implantation बहुत ही महत्वपूर्ण रोल होता है, इसके बाद से ही आपकी pregnancy कंफर्म होती है। लेकिन कुछ हम ऐसी छोटी-छोटी सी गलतियां कर देते हैं जिसके वजह से अगर उन दोनों का यानी कि एग और जो male के सेल्स हैं उनका अगर फर्टिलाइजेशन हुआ भी है लेकिन सही टाइम पे अगर उनका Implantation नहीं होगा तो आपका रुका हुआ गर्भ भी गिर सकता है। तो मैं आपको बताना चाहूँगी कि आपको कौन-कौन से कामों को अवॉइड करना चाहिए। नंबर वन चीज़ कि आपको आपके ओव्यूलेशन डे पे जब आप रिलेशन में रहते हैं तो 20वें दिन तक भी आपको ट्राई करते रहना चाहिए। लेकिन जैसे ही आपका 21वां दिन आता है, 21वें 22वें दिन के बाद से आपको हेयर वॉश बिल्कुल बंद कर देना चाहिए। हेयर वॉश के ऊपर सेपरेटली मैंने video बनाया है, जो कि अगर डिटेल video अगर आप जानना चाहते हैं तो हेयर वॉश की एक लिंक मैं एंड स्क्रीन पे डाल दूंगी, तो आप पता कर सकते हैं, देख के सारी बातें समझ सकते हैं कि कब आपको हेयर वॉश करनी चाहिए, कब अवॉइड करनी चाहिए। लेकिन अवॉइड की अगर मैं बात करूं तो आपको 21वें दिन से लेके आपके पीरियड डेट जब तक मिस ना हो जाए तब तक आपको हेयर वॉश नहीं करना है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ कि आपको उन टाइम पे, उस जो टाइम का जो स्पैन है जो 10 दिन का, उस समय आपको रिलेशन में भी नहीं रहना चाहिए। रिलेशन में भी रहना आपके लिए थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो सकता है, बहुत सारे कपल्स के लिए हो सकता है। ऐसे मैं आपको ये बोलना चाहूँगी कि बहुत सारे ऐसे कपल होते हैं जिनको ना Implantation की फ़िक्र होती है ना ओव्यूलेशन की फ़िक्र होती है, फिर भी अगर वो कंसीव करना चाहते हैं तो आसानी से गर्भधारण कर लेते हैं। लेकिन अगर आप बहुत दिनों से ट्राई कर रहे हैं, कोई आपको उपाय कोई हल नहीं समझ में आ रहा है, तो आप ये सारे कामों को अवॉइड करके देखिए, क्योंकि आपके पास जो भी पॉसिबल जो कारण हो सकते हैं, जो भी पॉसिबिलिटी आपके पास होती है, आप सो सारे एफर्ट्स करते हैं। तो आप कोशिश ये करिए कि हेयर वॉश को बंद कर दीजिए और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़, आप रिलेशन में भी नहीं आइए।
तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ कि अगर आपको रेगुलर एक्सरसाइज करने की आदत है और जिम जाने की आदत है तो कोशिश करिए कि आप नॉर्मल जो माइल्ड एक्सरसाइजेस होती हैं जो कि आपकी बॉडी को टोनिंग या स्ट्रेचिंग कर सकते हैं, हल्की फुल्की आप स्ट्रेचिंग कर सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा विगरस एक्सरसाइजेज आपको नहीं करनी चाहिए। फोर्थ इंपॉर्टेंट पॉइंट जो कि मैंने बहुत सारे अपने वीडियोस में बताया है कि अपनी जो मेंस्ट्रुएशन साइकिल है उसको रेगुलराइज करने के लिए, अंडे की क्वालिटी अच्छी रखने के लिए आप अदरक के चाय और अजवाइन जीरे की ड्रिंक वगैरह पी सकते हैं। लेकिन जब अगर आप Implantation के दौरान पे गुजरते हैं तो ऐसे टाइम पे आपके शरीर में एक्स्ट्रा हीट सही नहीं होती है, क्योंकि बहुत सारी ऐसी महिलाएं होती हैं जिनकी बॉडी ऑलरेडी हीटेड होती है और अभी का जो मौसम चल रहा है, गर्मियों का मौसम चल रहा है, तो अगर आप अवॉइड कर सकते हैं तो इन सारे ड्रिंक्स को आप अवॉइड करिए, क्योंकि जो जिंजर होती है यानी अदरक होती है, अजवाइन होती है, उनकी तासीर गर्म होती है। तो अगर आपका पॉसिबल हो सकता है तो आपको Implantation के दिनों में इन सारे ड्रिंक्स को आपको अवॉइड करना चाहिए। अगर आप लेना ही चाहते हैं तो आप सौंफ का ड्रिंक ले सकते हैं, क्योंकि सौंफ में ठंडक होती है तो सौंफ आपके लिए नुकसानदायक नहीं होगा। तो ये ड्रिंक को आप ले सकते हैं, लेकिन आपको जिंजर को, अजवाइन को स्ट्रिक्टली अवॉइड कर देना चाहिए। बहुत ज़्यादा लहसुन का भी सेवन नहीं करना चाहिए। तो इन सारे जो फूड प्रोडक्ट जो कि बहुत ज़्यादा आपके शरीर में हीट क्रिएट करते हैं उनको आपको अवॉइड करना चाहिए। लेकिन वहीं पर अगर मैं फिफ्थ इंपॉर्टेंट पॉइंट के ऊपर बात करूं तो काफ़ी तेज़ी से, बहुत ज़्यादा तेज़ी से सीढ़ियाँ चढ़ना उतरना, या फिर आप बहुत ज़्यादा अपने शरीर को काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस में लेते हैं, काफ़ी ज़्यादा थकाते हैं, तो इन ड्यूरेशन में आपको अपने शरीर को एक्स्ट्रा मेहनत कराने की ज़रूरत नहीं है। जो भी आपकी नॉर्मल दिनचर्या है उस तरह से आप चलिए, लेकिन एक्स्ट्रा शरीर में बहुत ज़्यादा वर्कआउट आप मत करिए। तो इन सारे पॉइंट्स को आप कवर करिए, सारी चीज़ों को देखिए, समझिए, और जिस दिन आपका पीरियड डेट आता है, मे बी भगवान करे कि आपका पीरियड डेट मिस हो जाए, निकल जाए और आपकी pregnancy जल्दी से जल्दी कंसीव हो जाए। इसी दुआ के साथ अब ये video एंड करती हूँ। मुझे लगता है कि आपको ये video अच्छी लगी तो आप इसे शेयर ज़रूर करेगा। Thank you so much for watching Twins my world.